सो स्टूडेंट्स हम लोग अभी कंटिन्यू कर रहे हैं practice set 5.2 ऐसे टाइप्स के आपको एग्जाम में आते हैं यूजुअली और बहुत इजी है। जब आई रिमेंबर जब मैं स्कूल में था तब मुझे ऐसा टाइप्स के आते थे और मुझे बहुत मजा आता था इसको करने में। काफी इजी है, आप लोग ध्यान देना। फोर्थ वन कहता है 52 रेस टू क्यूब, ठीक है। सो 52 को हम कितने बार मल्टीप्लाई करेंगे? तीन बार, और डायरेक्ट आंसर निकाल सकते हैं, है ना। 52 मल्टीप्लाई बाय 52 मल्टीप्लाई बाय 52, डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है क्योंकि ये चैप्टर का नाम क्या है? एक्सपेंशन फॉर्मूले। सो इसको हमको फॉर्मूले के मुताबिक ही करना है, ठीक है। सो 52 को मैं 50 प्लस 2 लिख सकता हूं, 52 को मैं 50 प्लस 2 लिख सकता हूं क्योंकि 50 प्लस 2 कितना होता है? 52। सो 52 क्यूब को मैं कैसे लिखूंगा? 50 प्लस 2 होल क्यूब। क्यूब यहां भी है तो क्यूब यहां भी होगा। अब इसको ध्यान से देखो, a plus b whole cube दिखाई दे रहा है आपको, a plus b whole cube दिखाई दे रहा है। A कितना है? 50, b कितना है? 2। समझ में आ गया? सो फॉर्मूला लगाने का a plus b whole cube पूरा लिख लिया, इक्वल टू, अब हम सब्सटीट्यूट करेंगे a क्यूब, a कितना है? 50, सो a क्यूब कितना होगा? 50 क्यूब, ठीक है, plus three a square b, so three a कितना है आपका ऊपर? 50, सो ए स्क्वायर कितना होगा? 50 स्क्वायर प्लस बी कितना है, सॉरी प्लस नहीं मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई बाय बी, बी कितना है? 2, सो बी के बदले क्या लिखेंगे? 2 plus three a b square, three लिखा, ए आपका 50 है, बी कितना है आपका? 2, सो बी स्क्वायर कितना होगा? 2 square plus b cube, b मतलब 2 क्यूब, ठीक है। अब 50 रेस टू क्यूब, 50 को आपको तीन बार मल्टीप्लाई करना होगा, 50 मल्टीप्लाई बाय 50 मल्टीप्लाई बाय 50, जो जब तीनों बार मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा one lakh twenty five thousand, ठीक है। अब यहाँ पे देखना, इसको आप लोग ऐसा डायरेक्ट नहीं कर सकते, जैसा 3 मल्टीप्लाई बाय 50 कर दिया फिर स्क्वायर कर दिया, ऐसा नहीं कर सकते। समझ में आ गया? सो आपको पहले 50 का स्क्वायर निकालना पड़ेगा। समझ में आ रहा है? अगर आप 3 मल्टीप्लाई 50 करोगे फिर उसका स्क्वायर निकालोगे तो आंसर रॉन्ग आएगा। सो ऐसे केस में क्या करने का, जो स्क्वायर नंबर दिया है उसका स्क्वायर निकाल लो पहले, अगले स्टेप में मल्टीप्लाई कर लेना। सो 3 3 रहेगा, 50 स्क्वायर यानी 50 को दो बार मल्टीप्लाई करो, 50 मल्टीप्लाई बाय 50, सो इतना आएगा, मल्टीप्लाई बाय 2, ठीक है, प्लस यहां भी वैसे ही 3 50 और 2 टू जार 4, ठीक है। डायरेक्ट मल्टीप्लाई नहीं करने का, पहले स्क्वायर जो नंबर था वो निकाल लेने का, अगले स्टेप में मल्टीप्लाई कर लो, plus 2 cube, 2 cube मतलब 2 multiply by 2 multiply by 2, 2 to jar 4 और 4 टू जार 8, 2 को तीन बार मल्टीप्लाई करोगे तो 8 आएगा।
अब चीजें आसान हो गई है। One lakh twenty five thousand वैसे का वैसे लिखेंगे, plus three multiply by twenty five hundred multiply by two, तीनों नंबर को मल्टीप्लाई करो, आपको आंसर आएगा fifteen thousand, plus three multiply by fifty multiply by four, तीनों को मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर आएगा सिक्स हंड्रेड प्लस एट, ठीक है। अब चार नंबर है, one lakh twenty five thousand, fifteen thousand, six hundred eight, चारों को प्लस करो, आपको आंसर आएगा one lakh forty thousand six hundred and eight. See, मैं अभी से आपको बोलता हूं, देखने में इजी लगता है, है इजी नो डाउट, लेकिन जब आप लोग प्रैक्टिस करोगे ना तब आपको और कॉन्फिडेंस आएगा। So you have to practice at least one और टू टाइम्स, तब जाके आपको कॉन्फिडेंस आएगा। वीडियो देखने से नहीं होगा, आपको सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। ऐसे ही आपको फिफ्थ क्वेश्चन दिया है टेक्स्ट बुक में, one hundred and one whole cube, ये आपको खुद से करना है। ये जो हमने फोर्थ वन किया है ना, एकदम वैसे ही है, ठीक है। सो इसमें क्या है, वन हंड्रेड एंड वन, इसको मैं हंड्रेड प्लस वन लिख सकता हूं, क्योंकि हंड्रेड प्लस वन कितना होता है, वन हंड्रेड एंड वन। सो कैसे करेंगे, मैंने आपको ये हिंट दिया है, ठीक है। One hundred and one whole cube equal to hundred plus one whole cube. जैसे ये कैसे किया था हम लोगों ने, fifty two cube equal to fifty plus two, वैसे ही one hundred and one whole cube equal to hundred plus one whole cube. Whole cube मतलब दोनों को मिला के क्यूब बनेगा। फिर ए आपका हंड्रेड है, बी आपका वन है, सॉल्व करो, आंसर आ जाएगा A plus B whole cube का फॉर्मूला लगा के, ठीक है। अब सिक्स वन से थोड़ा ध्यान देना, इजी है, इसमें कैंसलेशन कटिंग वटिंग बहुत होता है, मजा आता है, ध्यान देना, ठीक है। सो ए कितना है आपका एक्स, बी कितना है वन अपॉन एक्स, ठीक है। सो ए कितना है एक्स, बी कितना है वन अपॉन एक्स। मुझे कैसे मालूम पड़ेगा कि मुझे यहाँ पे A plus B whole cube वाला फॉर्मूला लगाना है, क्योंकि मेरा ए कितना है एक्स है, प्लस बी कितना है वन अपॉन एक्स ऑफ ऊपर क्यूब दिया है। सो फॉर्मूला लिखा, अब हम वैल्यूज सब्सटीट्यूट करेंगे। ए कितना है एक्स, सो ए क्यूब कितना होगा x cube plus three A square B, three A square B मतलब three multiply by A, A कितना है मतलब ए स्क्वायर करना है, पर ए कितना है एक्स, तो ए स्क्वायर कितना होगा x square multiplied by B, B कितना है वन अपॉन एक्स। वैसे यहां पे भी करेंगे, three multiply by A, A कितना है आपका x multiply by B square, B square कितना होगा one upon x square, again पूरा का स्क्वायर लगाना है, ठीक है, होल स्क्वायर लगाने का, क्योंकि बी आपका सॉरी बी स्क्वायर आपका कितना, बी कितना है वन अपॉन एक्स, बी कितना है वन अपॉन एक्स, इसलिए बी स्क्वायर क्या होगा one upon x whole square, ठीक है, प्लस सेम यहां भी बी क्यूब, बी कितना है आपका वन अपॉन एक्स, तो बी क्यूब क्या होगा one upon x whole cube, ठीक है। सिर्फ इसमें देख लो यहाँ पे सिर्फ ऐसा वन अपॉन एक्स क्यूब ऐसा नहीं लिख सकते, आपको दोनों को क्यूब लगाना पड़ेगा, ठीक है? So x cube is x cube only. अब ये बहुत ध्यान से देखना, ये स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें गड़बड़ मत करना। थ्री को थ्री लिखा, एक्स स्क्वायर को मतलब एक्स स्क्वायर मतलब क्या, एक्स मल्टीप्लाई बाय एक्स है ना। एक्स स्क्वायर मतलब क्या, एक्स को दो बार मल्टीप्लाई करना है, एक्स मल्टीप्लाई बाय एक्स, ठीक है, अपॉन नीचे एक्स था तो नीचे एक्स आ गया, ठीक है, प्लस यहां भी वैसे ही थ्री मल्टीप्लाई बाय एक्स, ठीक है। अभी one upon x whole square मतलब क्या, ये स्क्वायर जो है दोनों को लगेगा, one multiply by two, sorry one, one का स्क्वायर निकालो, one multiply by one, one को दो बार मल्टीप्लाई करो, वन मल्टीप्लाई बाय वन कितना होगा, वन, है ना। और नीचे क्या है आपका एक्स स्क्वायर, उसको मैं दो बार एक्स लिख सकता हूं, ठीक है। ये स्टेप में ये नंबर लिखना भूल गया था, आपको पेन से लिखना है, ये मैं लिखना भूल गया था, एक बार मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं। थ्री मल्टीप्लाई बाय एक्स ऐसा ही रहेगा, वन स्क्वायर मतलब one multiply by one, one ही रहेगा, और नीचे क्या है, जैसा वन को स्क्वायर लगा वैसे एक्स को भी स्क्वायर लगेगा। एक्स स्क्वायर मतलब क्या, नीचे दो बार एक्स मल्टीप्लाई होगा, क्योंकि एक्स स्क्वायर को मैं एक्स मल्टीप्लाई बाय एक्स लिख सकता हूं, plus one upon x whole cube, one cube कितना होता है, one multiply by one multiply by one, one को तीन बार मल्टीप्लाई करोगे तो भी आंसर वन ही आएगा, और नीचे एक्स क्यूब आएगा, ठीक है। मतलब ये क्यूब इसको भी लगेगा जिसका आंसर वन ही आया था, और क्यूब एक्स को भी लगेगा, ठीक है। अब इसमें ध्यान से देखना, ऊपर एक एक्स है, नीचे एक्स है, इसको हम कट कर सकते हैं, ठीक है। वैसे ही किसमें था ये, three multiply by x multiply by x upon x, तो एक्स एक्स काट दिया, प्लस अब इधर भी देखो three multiply by x multiply by one, नीचे x multiply by x, so ऊपर एक एक्स से नीचे एक से काट दिया, ठीक है। अभी आप लोग ये एक्स और ये एक्स नहीं काट सकते, क्यों, बीच में प्लस का साइन है। कट कभी करते हैं जब क्या होते हैं सब नंबर मल्टीप्लाई, दिख रहा है, मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई, यहां भी मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई, तो जब मल्टीप्लाई होता है तभी कट करना। यहाँ पे प्लस है, अभी ये एक्स क्यूब और एक्स क्यूब मत काट देना, हाँ, नहीं तो वो बहुत स्टूपिड, एकदम स्टूपिड वाला मिस्टेक होगा, स्टूपिड वाला। सो एक्स क्यूब यहाँ भी है, एक्स क्यूब यहाँ भी है, लेकिन उसको नहीं कट कर सकते क्योंकि बीच में प्लस साइन है। कट कब कर सकते हैं ऊपर नीचे, जब नंबर्स क्या हो रहे हैं मल्टीप्लाई। कट कब कर सकते हैं जब क्या हो रहा है नंबर मल्टीप्लाई, ठीक है। सो अब क्या बचा, एक्स क्यूब वैसे का वैसे ही रहेगा, three multiply by x is three x, क्योंकि एक्स एक्स तो कट गया। यहाँ भी थ्री वन जार थ्री, नीचे सिर्फ एक्स बचेगा, plus one upon x cube, ठीक है। मेरा आंसर खत्म। इसको प्लस नहीं कर सकते क्योंकि ये एक्स क्यूब है, ये सिंपली एक्स है, इसमें वन अपॉन एक्स है मतलब थ्री अपॉन एक्स है, और इसमें वन अपॉन एक्स क्यूब है। मेरा आंसर खत्म, ठीक है। Seventh one do by yourself, same वैसे ही है। एट वाला ध्यान से देखना, Five x upon y plus y upon five x whole cube. So a क्या है आपका? Five x upon y, b क्या है? Y upon five x. So formula लिखने का a plus b whole cube का और वैल्यूज सब्सटीट्यूट करते जाने का। ए क्यूब कितना है? ए कितना था आपने पीछे देखा था? Five x upon y whole cube plus three a square b, मतलब three multiply by five x upon y whole square multiply by b कितना है आपका? वाई अपॉन फाइव एक्स। वैसे ही थ्री ए बी स्क्वायर लगाया और बी क्यूब कितना है? बी कितना है आपका पीछे? Y upon five x. So b cube कितना होगा? बी क्यूब कितना होगा आपका? Y upon five x whole cube. कुछ नहीं किया है, अभी आपको काफी आइडियाज आ गया रहेगा, हमने बस सब्सटीट्यूट किया है, ठीक है। अब ये ध्यान से देखो, तीनों को क्यूब लगेगा। फाइव का क्यूब कितना होता है? Five multiply by five multiply by five. जब मल्टीप्लाई करोगे पीछे तो आपको आंसर आएगा one twenty five. X cube upon y cube, है ना, ये क्यूब सबका है, ब्रैकेट का मतलब भी वही होता है, होल क्यूब मतलब सबको क्यूब लगेगा। प्लस थ्री मल्टीप्लाई बाय, अभी ध्यान से देखना, five x multiply by y square है ना, मतलब इस नंबर को मैं दो बार मल्टीप्लाई करूंगा क्योंकि ये दो स्क्वायर है, मतलब five x upon y multiplied by five x upon y, क्योंकि five x upon y square है, इसलिए five x upon y multiply by five x upon y multiply by y upon five x, ठीक है। प्लस थ्री को थ्री लिखेंगे, five y x upon y को वैसे लिखेंगे, यहां भी y upon five x whole square equal to y upon five x multiply by y upon five x, ठीक है। दो बार मल्टीप्लाई क्यों किया? क्योंकि y upon five x square है तो दोनों बार मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। Plus y cube, y cube रहेगा, फिर फाइव एक्स का क्यूब कितना होगा, फाइव का क्यूब कितना होता है वन ट्वेंटी फाइव, और एक्स क्यूब तो एक्स क्यूब ही रहेगा। सेम चीज जैसा ऊपर किया था वैसे यहाँ भी होल क्यूब है तो वाई क्यूब भी लगेगा, फाइव का भी क्यूब लगेगा और एक्स का भी क्यूब लगेगा। अब इसमें बहुत सारा कैंसिलेशन होगा, ये तो वैसे का वैसे ही छोड़ दो। Plus three multiply by this multiply by this multiply by this, so multiply हो रहा है बीच में, प्लस का साइन नहीं है तो हम लोग कट कर सकते हैं। फाइव एक्स और फाइव एक्स कट जाएगा, ठीक है, एक वाई ऊपर एक वाई नीचे कट जाएगा, और कुछ कट करने जैसा है ऊपर नीचे नहीं। यहां पे आ जाओ, three multiply by three, this multiply by this multiply by this, सब मल्टीप्लाई हो रहा है। सो वाई वाई कट जाएगा, फाइव एक्स फाइव एक्स कट जाएगा, सो ऊपर क्या बचेगा सिर्फ थ्री वाई और फाइव एक्स। मैं फिर से बता रहा हूं, इसमें आप, अ, ये वाई और ये वाई कट नहीं कर सकते, क्यों? बीच में प्लस का साइन है। कट कभी करते हैं जब बीच में क्या साइन हो, सिर्फ मल्टीप्लाई, ठीक है। फिर प्लस, ये तो वैसे का वैसे लिखा था हमने। सो लास्ट स्टेप क्या है, ये पूरा का पूरा वैसे लिखना है। अब ये एक्स क्यूब है तो वाई क्यूब है, इसको मत कट कर देना, ये अलग है ये अलग है। प्लस ये सब मल्टीप्लाई हो रहा था, सो थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, ठीक है? थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और एक्स बचेगा सो फिफ्टीन एक्स नीचे क्या बचा है? सिर्फ़ वाई क्योंकि ये दोनों तो कट गए। वैसे ही यहाँ पे भी three into y three y और नीचे क्या बचेगा सिर्फ़ फाइव एक्स ठीक है? Plus y cube upon one twenty five x whole cube. समझ में आ गया? आप इसको प्लस नहीं कर सकते। सी आई होप बहुत लोग को ये चीज़ इजी लगा रहेगा, लेकिन प्लीज़ आप लोग इसको खुद से प्रैक्टिस करके देखो तो आपको मिस्टेक्स मिलेंगे। और अगर कर लेते हो तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है? प्लीज़ अच्छे से प्रैक्टिस करना है। इसमें जितना प्रैक्टिस करोगे उतना तुम्हारे लिए अच्छा है। वीडियो सिर्फ़ देखने से नहीं होगा, ठीक है? और कुछ डाउट्स है, कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो मैं तो हुई तुम्हारे लिए यहाँ पर। So don't worry I am with you अच्छे से प्रैक्टिस करो ओके एंड नेक्स्ट वीक हम लोग मिलेंगे अगले practice set के साथ। Take care.